नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Weekly Financial Current Affairs के नए एपिसोड में। मैं शैलेंद्र आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए इस एपिसोड को शुरू करूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं कि कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं आपको Current Affairs के साथ-साथ कुछ कॉन्सेप्ट भी क्लियर करता हूं इन एपिसोड्स में। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली खबर यह है कि गवर्नमेंट का जो टोटल लाइबिलिटीज़ है, टोटल डेप्ट है, वो 100 लाख करोड़ को पार कर गया है, जिसकी अब हो गई है 101.3 लाख करोड़, जो कि मार्च एंड में 94.6 लाख करोड़ था, जो कि इस समय इतना ज़्यादा इसलिए बढ़ा है क्योंकि कोरोना की वजह से गवर्नमेंट की स्पेंडिंग ज़्यादा हुई है और उस वजह से यह डेप्ट इंक्रीज़ हुआ है। इसमें इंटरनल डेप्ट, जो घरेलू डेप्ट है, वो 80.19 लाख करोड़ से बढ़कर 86.03 लाख करोड़ हो गया है और एक्सटर्नल डेप्ट, जो विदेशी डेप्ट है, वो 8.57 लाख करोड़ से बढ़कर 9.07 लाख करोड़ हो गया है और बाकी का इसमें अदर डेप्ट है, अदर बोरोइंग्स हैं। तो दोस्तों, इस गवर्नमेंट की जो इतना बड़ा है, ये कोविड की वजह से जो सरकार ने इतना एक्सपेंस किया है, उसमें क्या हुआ है, सरकार का फिस्कल डेफिसिट का जो टारगेट था वो ऑलरेडी 83 से भी ऊपर परसेंट तक पहुंच गया है। तो हम उम्मीद करेंगे कि ये जो फिस्कल डेफिसिट का टारगेट है यह आगे भी बढ़ने वाला है और ब्रीच होगा। इस बार गवर्नमेंट लगभग 4 के आसपास रखती है, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि ये 6 को भी पार कर जाएगा, क्योंकि कोविड में गवर्नमेंट की स्पेंडिंग कुछ ज़्यादा ही हो गई है। इसके बाद एक दूसरी खबर वो थोड़ा सा राहत देने वाली है, वह यह है कि विदेशी कंपनियों का अभी भी भारत की कंपनीज पर और भारत की सरकार पर भरोसा कायम है। इंडिया को जो कोविड के दौरान 20 बिलियन डॉलर का एफडीआई रिसीव हुआ है दोस्तों, जो कि गवर्न जो ग्लोबल में अगर हम ग्लोबली देखें, पूरे विश्व में देखें तो ये डिक्लाइन हुआ 1%, लेकिन इंडिया में इसका बढ़ा है 20% जो है फॉर एफडीआई बढ़ा है दोस्तों। और कई ग्लोबल जो हमारे टेक्नोलॉजिकल जाइंट हैं, जैसे गूगल है, फेसबुक है, इन्होंने घोषणा की है ये इंडिया में और एफडीआई इन्वेस्ट करेंगे, जैसे Google 10 billion US dollar, Facebook 5 billion US dollar और मुबाडला जो कि यूएई की एक वेल्थ फंड कंपनी है, उसने भी 1.2 बिलियन यूएस डॉलर निवेश करने की जो घोषणा की है दोस्तों। इसी के साथ एक अच्छी खबर जम्मू कश्मीर के लिए भी है। वहाँ पे गवर्नमेंट ने 1350 करोड़ का इकोनॉमिक पैकेज अनाउंस किया है, जो कि वहाँ की टूरिज्म इंडस्ट्री को और वहाँ के लोगों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। इस पैकेज में इनको जो है बिजली के बिल में, चाहे वो फैमिलीज़ हों, चाहे बिजनेस हो, चाहे वो किसान हो, उनको 50% तक की छूट मिलेगी दोस्तों। दोस्तों ये छूट से आप समझेंगे कि इकोनॉमी में कैसे फ़ायदा होता है, तो मैं आपको बताता हूँ। इकोनॉमी में जैसे कि अगर मान लिया सबको 50% की छूट मिल गई है, तो सबके पास अब एक बचत हो गई, मतलब 50% उनके पास एक्स्ट्रा पैसा है। अब वो 50% को या तो सेविंग करेंगे या खर्च करेंगे या इन्वेस्ट करेंगे। अगर वो खर्च करते हैं, यानी कि वो कोई चीज़ खरीदते हैं, यानी किसी भी चीज़ की डिमांड बढ़ रही है तो डिमांड बढ़ेगी तो उसकी सप्लाई भी बढ़ानी होगी, उसका प्रोडक्शन बढ़ाना होगा और प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उसके लिए एम्प्लॉयमेंट बढ़ाना होगा, तो इससे इकोनॉमी में फ़ायदा होता है। अगर वो सेविंग करते हैं, चाहे वो BANK में करते हैं या पोस्ट ऑफिस में करते हैं, अपने घर में गुल्लक को छोड़कर बाकी कहीं भी इन्वेस्ट करते हैं किसी कंपनी में, तो वो जो सेविंग है या इन्वेस्टमेंट है वो लगता है हमारी, वो पैसा यूज़ होता है अपनी इकोनॉमी के लिए। BANK यूज़ करते हैं क्रेडिट में, और अगर वो किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो वो कंपनी अपने बिजनेस को ग्रोथ करने में और इकोनॉमी को ग्रोथ करने में काम आता है दोस्तों। तो ये तो हो गया। इसी तरीके से इन्होंने फाइव परसेंट इंटरेस्ट सबवेंशन की भी घोषणा की है, जो लोन्स हैं, बिजनेस लोन्स हैं, क्योंकि वहाँ के बिजनेस को काफ़ी नुकसान हो रहा है। बीस साल से जो कश्मीर के बिजनेस हैं उनको बड़ी मुसीबतें आ रही हैं, तो उसके लिए फाइव परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन दिया गया है। इंटरेस्ट सब्सिडी मतलब अगर वो दस परसेंट का लोन लिया हुआ है तो उसका पाँच परसेंट सरकार देगी। बाकी जो हमारे जो ये लोन जिन्होंने लिया है, बिजनेस हैं चाहे इंडिविजुअल फैमिलीज हैं, बिजनेस के लिए लिया है उन्होंने, तो उनको फाइव परसेंट ही देना होगा। तो इससे क्या होगा कि अब उनको इंटरेस्ट, इसमें टोटल जो सरकार का खर्च आने वाला है साढ़े नौ सौ पचास करोड़, मतलब जो साढ़े नौ सौ पचास करोड़ लोगों ने देने थे अभी सरकार देगी। यानी जो हमारे जम्मू कश्मीर की जनता है, बिजनेसेस है, उनके पास साढ़े नौ सौ पचास करोड़ एक्स्ट्रा पैसा रहेगा जो उन्होंने BANK को देना था, लेकिन अब उनके पास वो रहेगा, उसको वो खर्च करें, सेविंग करें, इन्वेस्ट करें, वो इकोनॉमी में जाएगा, और इकोनॉमी में जाएगा तो डिमांड और प्रोडक्शन और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा दोस्तों। तो इस तरीके से आर्थिक पैकेज काम करता है। उसके बाद एक दूसरी खबर उसमें यह है कि इंडिया और चाइना का जो ट्रेड डेफिसिट है, जैसे कि हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते हैं तो जो उसके बीच का जो डिफरेंस होता है, अगर एक्सपोर्ट हम कम कर रहे हैं और इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं उसको ट्रेड डेफिसिट बोलते हैं। तो अप्रैल से जून क्वार्टर में ट्रेड डेफिसिट कम हुआ है, इसलिए कम हुआ है क्योंकि हमारा जो इंपोर्ट है वो भी थोड़ा कम हुआ है, और पहले यह पिछले साल इसी पीरियड में 13.1 बिलियन यूएस डॉलर था, जो कि घटकर 5.48 बिलियन यूएस डॉलर हो गया, जो लगभग आधा हो गया है। यह इसलिए हुआ है क्योंकि जो हमारा ट्रेड है वो भी घटा है, जो पिछले साल इक्कीस दशमलव चार दो यूएस यूएसडी था, बिलियन यूएसडी था, वह घटकर 16.55 बिलियन यूएसडी हो गया है। अब ये जो ट्रेड है या घटा है, ये बाइकॉट चाइनीज़ की वजह से घटा है या कोविड नाइन्टीन की वजह से घटा है, यह हमें तब पता लगेगा जब इकोनॉमी नॉर्मल होगी, और तब हम देखेंगे कि ट्रेड डेफिसिट की जो है किस तरफ हमें जा रहा है, या बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घटेगा तो हम ज़रूर मानेंगे कि सरकार ऐसे कदम उठा रही है कि हमें चाइना से इंपोर्ट नहीं करना पड़ रहा है, लेकिन अगर ट्रेड डेफिसिट फिर से बढ़ता है तो मतलब समझ जाइए कि कोई ऐसा कदम नहीं उठा है और हम अभी भी चाइना के ऊपर ही निर्भर हैं दोस्तों। वहीं अगर बात करें वर्ल्ड BANK ह्यूमन कैपिटल, यानी ह्यूमन कैपिटल यानी ह्यूमन रिसोर्सेज, किसी भी देश की जो ह्यूमन रिसोर्सेज है, आम जनता है, उसका अगर कैपिटल इंडेक्स देखें तो इंडिया एक सौ चौहत्तर देशों की रैंकिंग में एक सौ सोलह नंबर पे है, जो दुनिया की एक सौ तीस करोड़ आबादी जहां रहती है, मतलब सोचिए उसकी रैंक एक सौ सोलह नंबर है, तो वहां के लोगों की ह्यूमन कैपिटल मतलब ये हेल्थ और उसके एजुकेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर कुछ पैरामीटर्स हैं तो उसमें अगर हमारी इंडिया की रैंक 116 है तो समझ जाइए कि क्या स्थिति हमारी ह्यूमन कैपिटल की इस समय है। यह जो एक सौ चौहत्तर देश हैं 98 परसेंट पॉपुलेशन को कवर करते हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन को दोस्तों। इसमें इंडिया का स्कोर ज़रूर थोड़ा सा सुधरा है 0.49 हुआ है 0.44 से, लेकिन इसकी रैंकिंग 115 से 16 हुई है, वह इसलिए हुई है क्योंकि पहले जो था वो एक सौ सत्तावन देशों थे इसमें, लेकिन इस बार एक सौ चौहत्तर देश हो चुके हैं। लेकिन हमारी स्थिति बहुत 130 करोड़ से भी ऊपर की जनता की स्थिति अगर 116 रैंक में है तो वह हमारी जो ह्यूमन कैपिटल है उसकी हालत बहुत अच्छी नहीं है दोस्तों। सरकार को बहुत ज़्यादा काम करना होगा ह्यूमन कैपिटल में। भले ही सरकार ने कुछ काम किए हैं, हेल्थ इंश्योरेंस की सुविधा दी है, पाँच लाख का आयुष्मान योजना दी है, उससे थोड़ा हेल्थ में सुधार आएगा। उसी तरह अगर एजुकेशन में भी सुधार आ जाए, आज भी हम देखते हैं कई बच्चे जो हैं एजुकेशन नहीं मिलता है, हमें रास्ते में दिख जाते हैं, कहीं काम करते हुए दिखते हैं, उसको भी हमें सुधारना होगा, तब जाके हमारी ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स अच्छी हो सकेगी रैंकिंग। वहीं राज्यसभा में मैं वीडियो बनाने से पहले पहले एक नई न्यूज़ आ गई कि राज्यसभा में दो बिल पास हो गए हैं जो फार्मर्स के बिल्स थे। इन फार्मर्स बिल का पहले का नाम है the farmers and produce trade and commerce promotion and facilitation bill 2020 and दूसरा farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services bill 2020। ये दोनों बिल राज्यसभा में आज पास हो गए हैं, जिसका बहुत ही अपोजिशन हुआ है अपोजिशन द्वारा। और दोस्तों यह बिल अच्छा है किसानों के लिए या बुरा है या अभी हम नहीं कह सकते। मैं इसका स्टडी करके आपको ज़रूर इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा और इसके प्रोस एंड कॉन्स बताऊंगा। आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए, इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों। वहीं हर बार की तरह इस बार भी एक इन्वायरमेंट न्यूज़ आपको देना चाहूँगा जो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम हैं तो इन्वायरमेंट है तभी हम रहेंगे, अदरवाइज़ इन्वायरमेंट नहीं तो हम भी नहीं हैं। तो इस बार की जो इन्वायरमेंट न्यूज़ है दोस्तों वो यह है कि पिछले पाँच सालों में हमारी इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने राज्यसभा में बताया कि दस दशमलव सात छः मिलियन पेड़ यानी कि एक करोड़ सात लाख साठ हज़ार के करीब पेड़ या तो गिरा दिए गए हैं या उनमें से कुछ गिराने के लिए मार्क किए जा चुके हैं, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बना रही है सरकार। तो इतनी बड़ी मात्रा में पेड़ गिराए जा रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है दोस्तों। करीब एक दशमलव दो मिलियन यानी कि बारह लाख पेड़ दो हज़ार उन्नीस बीस में गिराए गए, जिसमें सबसे ज़्यादा दो हज़ार अठारह उन्नीस में तीस दशमलव तीन छः लाख पेड़ गिराए गए हैं। सबसे ज़्यादा भार जिन देश जिन प्रदेशों में है उसमें तेलंगाना, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश है। दिल्ली में तीन हज़ार दो सौ छत्तीस पेड़ गिराए गए हैं। दोस्तों हम समझते हैं तेलंगाना, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र प्लेन एरिया है, वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा बढ़ रही है और उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने के लिए पेड़ गिराए जा रहे हैं। लेकिन अरुणाचल प्रदेश पहाड़ी एरिया जहाँ की जो डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे कम है देश में, उसके बावजूद वहाँ पे इतने ज़्यादा पेड़ क्यों गिराए गए, हम समझ सकते हैं कि चाइना का बॉर्डर है और वहाँ पे ज़रूर हमारी जो भारत सरकार है इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर रही है, शायद उसके लिए यहाँ पे पेड़ गिराए जा रहे होंगे दोस्तों। तो हमें देखना है कि जो पहाड़ी क्षेत्र की इकोलॉजी ना बिगड़े, सरकार को यह भी देखना होगा, क्योंकि जो पेड़ गिराए जाते हैं, पेड़ तो गिराते हैं सरकार, उसका एफॉरेस्टेशन भी कराती है, मतलब दूसरी जगह पेड़ लगाती है। इंडिया का फॉरेस्ट कवर पिछले साल में बढ़ा भी है, जो बढ़कर 21.6% हो गया है, लेकिन फिर भी पेड़ हम लगा लेते हैं, उस पेड़ जंगल में रहने वाले जो छोटे छोटे प्रजाति जान विभिन्न प्रजातियां जो ख़त्म होती हैं उसको हम दोबारा पैदा नहीं कर सकते। तो सरकार को इसका भी बहुत ख्याल रखना होगा। मिनिस्ट्री ने एफॉरेस्टेशन के लिए 21.98 करोड़ की धनराशि भी अलॉट की है इस साल, और इससे जो पेड़ काटे गए हैं उनकी भरपाई की जाएगी। लेकिन दोस्तों फिर भी मैं आपको एक बार दोबारा कहता हूं कि उस वन्य जीव की हम भरपाई नहीं कर सकते और जो इकोलॉजी को बैलेंस करने में बहुत सहायता करती है। तो सरकार को इन चीज़ों का बहुत ध्यान होगा देना होगा और कुछ ऐसे ऐसे रास्ते अपनाने होंगे जिससे इन चीज़ों को बचाया जा सके। तो दोस्तों ये था आज का एपिसोड। इसमें कुछ फाइनेंशियल न्यूज़ की आपको मैंने जानकारी दी और एक एनवायरनमेंट न्यूज़ की जानकारी दी। उम्मीद करता हूँ आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा। धन्यवाद, नमस्कार, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.